काल कंदा की वर हम आपको दिखाएंगे मंदिर में जो भी है कि यह हमारा मैंजेट और अपने दोस्तों की साहरा मंदिर में त्रस्तान कर चुके हैं और सामने आपको दिख रहा है चीडिया भी काफी है और दूब भी कापी हो गई लेख सकते हैं इदक अपने फ्रेंड्स भी एडिट बग्यारा कलें पर कितब आप देख सकते हो दूप्री कापी हो चुकी है कि मावली कुछ ऐसा है पर मावल होता अच्छा है मावली अच्छा है वेसे तो देखनी लाइट है है तो आप देख रहे हैं शीडियो में चल रहे हैं और कापी शीडिया चट चुके हैं और जात्री घंड भी कापी है उपर मंदिर में अब चल रहे हैं और यहां का मावल भी आप देख सकते हो कापी अच्छा है एक दम सुन्दर पेड़ बहते भी पूप रहे हैं और यह देखो अभी तो कापी चड़ना बाकी है पूरा किला लग रहा है यह तो मोरीजय का गड़ है यह किला मोरीजय का किला है एक नंबर है कि दोस्तों दो रास्ते मंदिर गड़ा तो अपने पहले गड़ की तरफ जा कराएंगे देखें कैसा है मैं तो पस्ट बार आया है यहां पर यह किले में जाने के लिए उपर वाला गेट है तो हम इसके माध्यम से उपर जा रहे हैं तो देखो दोस्तों यह अपना खिला पुराना और इसके एक कमरे में जाके आपको दिखाएंगे कोई जंगली जानवर या कुछ पुराने से दरशे जो नहीं देख पा रहे हैं कभी ऐसी ऐसी चीजे यहां पर अभी भी लुक्त हैं यहमारे को पता नहीं है वैसे तो है काफी ड्रावनी यहां पर कुआ है यहां यहां पर देखने दीजिए भया काफी ड्रावना और बहुती सुन्दर नजार आए एक नंबर यहां जब आई साब मोख ली अठी ओर चैजर तीर चलाई जाए थी दूस मना भाई कि देखो तीर सुन्दर नजार आए एक नंबर याणि चीजा भूद कम देखमान मिले है देखो में मागा चैनल के जरिये थाने अच्छी अच्छी चीजा दिखाऊ ला बस तागो प्यार सपोर्ट बणायो रांखो तो दोस्तों अब हम किले में से निकल कर अब माताजी के दर्सन के लिए रवाना होंगे और थोड़ी देर में दर्सन भी हो जाएंगे मंदिर के नजदी का चुके हैं और इस मंदिर की एक खास विसेस्ता यह है कि ये मंदिर एक गुपा के अंदर है नीचे बिल्कुल पत्रों के नीचे और थोड़ी देर में मंदिर के अंदर चलने वाले हैं ये लो दोस्तों मंदिर के अंदर पहुंच चुके हैं थोड़ी नीचे चलना पुड़ेगा हमारे के क्योंकि मंदिर थोड़ा नीचे और है कि आगया सामने मंदिर और यहां से नीचे है थोड़ा मंदिर के मरें मुझे नीचा करना पुड़ेगा क्योंकि यहां से तोड़ी दिक्कत है यह देखो दोस्तों यह है मंदिर बिल्कुल पत्रों के नीचे है काफी पुराना मंदिर है प्राचीर मंदिर कह सकते हैं में इनको अच्छे से देखिए दोस्तों बहुती पुराना मंदिर है और बहुत संदर भी है प्राचीर मंदिर तो दोस्तों आपने देख लिया है